लोगों के बारे में वर्नन करना लोगों के बारे में बताना इस ऐसे हमने 20 सेंटेंसे यहां पर जमा किये हैं जो आपको डेली यूसेज में आएंगे रोज मर्रा की जिंदगी में आपको काम में आते हैं हैं एक मोटी आउरत है एक मुटी एवरत है Maya is a fat woman Samira is a slim girl Samira is a slim girl Samira एक दूबली पतली लड़की है Samira एक पतली लड़की है Samira is a slim girl पतली यानि सलिम Mohan is well built person Mohan is a well built person Mohan एक अच्छी तरह से निर्मित यानि बहती ज्यादा जिसकी जिसमाने साफ़ अच्छी होती है उसे कहते हैं निर्मित वेक्ति है मौहन एक अच्छी तरह से तामिर शाख्स है यानि बहुत सहत मंद है मौहन is a well-built person मौहन is a well-built person राशी is a beautiful girl राशी एक खूबसूरत लड़की है राशी is a beautiful girl सलमान is a handsome boy सलमान is a handsome boy सलमान एक सुन्दर लड़का है सल्मान एक खूबरू लड़का है सल्मान इस अ हैंडसम बाई ऐश्वर्या इस अ फैर लेडी यहां फैर के मीनिक दो जगा से निकलते हैं एक वो जो सही इनसाफ करें एक वो जो गोरी हो जिसका रंग साफ हो तो यहां पर दोनों हमें बयान की है एश्वर्या इस अ फैर लेडी एश्वर्या एक मुनसिफाना खातून है एश्वर्या गोरी औरत है एश्वर्या गोरी महिला है एश्वर्या एक इनसाफ पसंद महिला है एश्वर्या इस अ फैर लेडी संतोष कुमार इस अ डार्क मैन संतोष कुमार एक काले रंग का आदमी है यानि उसका रंग खद्रे डार्क है संतोष कुमार एक श्वेत वर्निय पुरुश है अब यह डार्क के मैने अधेरा भी होता है लेकिन यहां पर रंगत के लिए इस्तिमाल किया गया है संतोष कुमार इस डार्क मैन इस कॉम्प्लेक्शन इस वेटिश अब यह कॉम्प्लेक्शन किसे कहते है यानि रंगत इसकी रंगत गुंदुमी है या इसका रंग गुंदुमी है ऐसा भी कहेंगे या उनका रंग गे हुआ है ऐसा भी कहेंगे इस कॉम्प्लेक्शन इस वेटिश Mr. Sardar Singh has a beard and mustache Mr. Sardar Singh की डाड़ी और मूचे है Mr. Sardar Singh has a beard and mustache Pradip Kumar is a clean shaved doctor प्रदीब कुमार मुच मुणवा डॉक्टर है प्रदीब कुमार मुच मुणवा डॉक्टर है प्रदीब कुमार इस एक मीनिंग होता है जिसे डाड़ी मुच ना हो और एक heavy के meaning यानि जिसमें आप वजन को गिनते है इस grey packet is lightweight अब यहाँ पर lightweight वजन के लिए इस्तेमाल किया गया है इस grey packet is lightweight यानि गधे रंग का जो packet है वो हलके वजन का है यह grey packet हलके वजन का है इस grey packet is lightweight यह टोकरी अंडाकार की शकल की है यह टोकरी बैजवी शकल की है यह टोकरी अंडाकार आकार की है इस basket is oval shaped यह कुवा बहुत गहरा है इस well is very deep well एक मेने एक मीनिंग के होते हैं जिसमें आप कुवे के लिए love word इस्तेमाल करते हैं एक well यानि अच्छाई के लिए इस्तेमाल करते हैं जिसे good का synonym यहाँ पर well means एक कुवा next इस pond is shallow यह तालाब उथल है यह तालाब उथला है इस pond is shallow इस route is long but safe यह जो रास्ता है यह लंबा है लेकिन महफूज है यह रास्ता लंबा लेकिन महफूज है यह मार्ग लंबा लेकिन सुरक्षित है इस route is long but safe उमीद है यह वीडियो पसंद आया होगा अगले वीडियो में आपसे दोबारा मुलाखात होगी तब तक लिए